hello friends, कैसे हो? मेरा नाम है sanjiv manjotra और आज हम जो बात करेंगे वो बात करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जिसमें एक हमारा रूल आएगा, उसमें ही रूल आएगा और एक रिएक्शन हम कह सकते हैं जो हेलोअल्केन या हेलोएरीन बोलते हैं, जब हम हेलोअल्केन पढ़ेंगे उसमें बहुत ही कॉमन है। ठीक है, तो इससे पहले मैंने अभी करवाया था एस एन टू रिएक्शंस करवाई थी, उसमें S N two S N one reactions करवाई थी, उसमें मैंने के ओ एच के साथ रिएक्शन करवाई थी, वो भी के ओ एच कौन सा लिया था, एक्वस। अब यहां पे कुछ गेम चेंज करेंगे हम, अब एक्वस के ओ एच नहीं लेंगे, आज हम लेने वाले अल्कोहलिक के ओ एच। अब अल्कोहलिक के ओ एच लेंगे तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन बनती है, वो कौन सी है हमारी beta elimination reaction. Beta elimination reaction, इसका एक और नाम डीहाइड्रो हेलोजिनेशन रिएक्शन, मतलब डी मतलब रिमूव, किसको, हाइड्रोजन को और हेलोजन को। ठीक है, बीटा मतलब बीटा से कुछ एलिमिनेट करेंगे, बीटा कार्बन से एलिमिनेट करेंगे, कोई चीज को हटाएंगे, उसे हम बोलते हैं BETA ELIMINATION REACTION। मैं एग्जांपल के साथ समझाऊंगा क्या होने वाला है। यहाँ पे डीहाइड्रो रिमूवल होगा किसका, एच एक्स का। डीहाइड्रोजनेशन मतलब एच एक्स को रिमूव करेंगे, मतलब एक हाइड्रोजन को और एक्स हैलोजन को रिमूव करने वाले हैं। अब ये कैसे होगी BETA ELIMINATION REACTION, क्या चीज डालेंगे, क्या चीज डालेंगे जिससे कि BETA ELIMINATION हो जाए, किसकी हो जाए, अल्काइल हैलाइड्स की। ठीक है, जैसे मैं एक सिंपल एग्जांपल लूं, यहां पे C H three C H two B R, जब मैं इसको के ओ एच के साथ रिएक्ट करवाऊं, देखो अब वही चीज आ गई जैसे मैंने कहा था कि अगर मैं यहां पे एक्वस लूं, अगर आपने मेरी पिछली वीडियो देखी होगी न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस की, वो देख लीजिए, अगर देखोगे तो ये भी कंसेप्ट आपको पानी की तरह क्लियर हो जाएगा। अब यहां पे देखो, मैं यहां पे एक्वस जानबूझ के भी लिख रहा हूं, अगर मैं एक्वस के ओ एच ले लूं तो यहां पे पता क्या होगा, बी आर की जगह पे ओ एच आ जाएगा। इसे बोलते हैं न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, जो हमने पहले पढ़ी। अब यहां पे मैं नहीं पता तो आप एक बार देख लो। अब मैं यहां पे अल्कोहलिक थोड़ा सा चेंज किया, एक्वस की जगह अल्कोहलिक के ओ एच डाल दिया, जैसे डाला जैसे डाला तो कुछ कहानी और ही बन गई। इसे बॉयल किया, तो ऐसे कुछ हुआ, C H two, C H two इस तरीके से, और एच बी आर बाहर चला गया। मतलब एलिमिनेशन हुई किसकी, एच एक्स की, एच बी आर की, मतलब एक्स मतलब बी आर, फ्लोरो क्लोरो ब्रोमो कुछ भी हो सकता है, एच बी आर बना गया अल्कीन। तो कहने का मतलब क्या है कि जब हम हेलो अल्केन में एक्वस KOH डालेंगे तो सब्स्टिट्यूशन होगी, जब हम अल्कोहलिक के OH डालेंगे, ये बड़ी ध्यान से सुननी चीज मैं जो मैं बोल रहा हूं, अल्कोहलिक KOH डालेंगे तो एलिमिनेशन होगी, BETA ELIMINATION होगी, मतलब वहां पे अल्कीन बनेगा। जब आप कन्वर्जेंस करोगे ना, जब आप कन्वर्जेंस करोगे तो ये इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स है, ये नहीं कि ऐसे फटाफट से ऑर्गेनिक पढ़ दिया, ऐसे हो गया जी ठीक है जी रट्टा मारा, नहीं, समझो, that is all about the concepts, ठीक है, you have to learn by heart. तो ये चीजें क्या है, इसको आपको समझना पड़ेगा। तो एक्वस KOH में सब्स्टिट्यूशन होती है, फटाफट से एक्वस, अरे नहीं सब्स्टिट्यूशन, देखो एग्जामिनर बड़ा चालाक होता है, वो ना ऐसे डाल के आगे इस तरीके से लिख देता है, क्वेश्चन मार्क डाल देता है, बताओ क्या है। हम क्या करते हैं, अच्छा ओ, इसकी तरफ देखते नहीं है, OH देखते हैं, OH को फटाफट इसके साथ रिप्लेस कर देते हैं और न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन कर देते हैं, पर ऐसा नहीं होता। अल्कोहलिक डालेंगे तो अल्कीन बनेगा। अब कैसे बनेगा अल्कीन, क्या हुआ देखो, इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं, H H H H और मैं यहां पे H और यहां पे Br लिख दूं, इस तरीके से लिख दूं। अल्कोहलिक ले लिया, ठीक है जी, इसको बॉयल कर दिया। अब ध्यान से समझना क्या मैं बताने जा रहा हूं। इस कार्बन को जहां पे हैलोजन लगा हो, जहां पे हैलोजन लगा हो, उस कार्बन को हमने बोलना है अल्फा, उसके साथ वाले को बोलना है बीटा। जिसपे कार्बन पे हैलोजन लगा है, ये वाले कार्बन पे फर्स्ट वाले पे, उसे फर्स्ट को क्या बोलेंगे अल्फा, साथ वाले को क्या बोलेंगे बीटा। अब यहां पे BETA ELIMINATION बोला, इसका मतलब एलिमिनेशन कहां से होगी, बीटा की होगी, बीटा से कुछ उड़ेगा, हटेगा। अब क्या हटने वाला है, H। कैसे, ये देखो पॉजिटिव नेगेटिव, ये K प्लस क्या करेगा, ये Br नेगेटिव को खा जाएगा फटाफट से, K और Br मिल गए। OH क्या ढूंढेगा, H। OH जो OH है वो क्या ढूंढेगा, H लेगा। अब H कौन सा, अब यहां पे कंफ्यूजन कि H ये वाला जाना चाहिए, ये वाला जाना चाहिए, नहीं, कौन सा जाना चाहिए, जो बीटा पे हाइड्रोजन लगा है, जो बीटा पे हाइड्रोजन लगा है उसके साथ ये वाला OH जुड़ जाएगा, तो बन गया वाटर।
अब क्या बचा, क्या बचा, ध्यान से देखो क्या बचा, carbon hydrogen hydrogen carbon hydrogen, यही बचा, कार्बन हाइड्रोजन कार्बन हाइड्रोजन। अब इसकी देखो कितनी, एक दो तीन वैलेंसी पूरी करनी है, डबल बॉन्ड आ जाएगी, है ना। कार्बन के आसपास इधर अराउंड वन टू थ्री फोर, कार्बन की वैलेंसी फोर। अब ये क्या बना हमारा, अल्कीन बन गया। ये क्या बन गया, इथीन। कौन सा अल्कीन बना, इथीन। मतलब क्या हमने क्या किया, डीहाइड्रो <clears throat> रिमूव हुई हाइड्रोजन, कौन सी, ये वाली। हेलोजन भी रिमूव हुआ, कौन सा हुआ, ये वाला, H B R, H B R बाहर चला गया, मतलब एच और ओ एच, एच भी यहां से रिमूव हो गया और बी आर भी रिमूव हो गया। बी आर किसके साथ जुड़ गया, के के साथ। ओ एच किसके साथ जुड़ गया, एच के साथ। वाटर भी बाहर निकल गया और के बी आर भी बाहर निकल गया, ठीक है। तो बचा क्या, C H two, C H two. अब इसको बोला क्यों BETA ELIMINATION क्यों बोला, बीटा क्यों वर्ड आया? देखो यहां पे एक एक वर्ड का मतलब बताना चाहिए। बीटा क्यों बोला, क्योंकि हम एलिमिनेट कहां से कर रहे हैं, बीटा से। बीटा का यहाँ पे बीटा हाइड्रोजन को रिमूव करेंगे, जो कार्बन यहाँ पे कार्बन के साथ लगाओ, बीटा कार्बन के साथ लगाओ हाइड्रोजन, बीटा हाइड्रोजन के साथ। पहले वाले को अल्फा बोलते हैं, जहां पे हेलोजन लगी है उसके साथ वाले को क्या बोलते हैं, बीटा, तभी इसका नाम बीटा हाइड्रोजन है। ये भी रिमूव हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। कार्बन के साथ जितने भी हाइड्रोजन लगे वो बीटा हाइड्रोजन से। तो यहां से हाइड्रोजन रिमूव हो गया, यहां से बी आर रिमूव हो गया, तो बचा क्या हमारा C H two, C H two. इसे हमने बोला, क्या बोला, BETA ELIMINATION या डीहाइड्रोहेलोजनेशन रिएक्शन। अब बहुत ही खास चीज कि ये तो चलो ठीक है, यहां पे तो सिमेट्रिकल चीज नजर आ रही है हमें। अगर कुछ ऐसा हो, ऐसा कुछ हो, अल्काइल हैलाइड ऐसा हो, यहां पे बी आर लगा है, देखो ध्यान से। अब देखो मेरे लिए ये तो अल्फा है, जहां पे लगा हुआ ये तो अल्फा है। अब अल्फा के साथ वाला ये भी बीटा है, अल्फा के साथ वाला ये भी बीटा है, ये गामा है। अब मैं कौन सा रिमूव करूं, सॉरी अल्कोहलिक, अब मैं कौन सा रिमूव करूं, ये भी बेचारा ठीक है बीटा, ये भी बीटा है, कहता है यार मुझे कर लो, ये कहता मुझे करो। अब कैसे रिमूव करेंगे, क्या होगा, हाइड्रोजन रिमूव करना है, बी आर तो जाएगा ठीक है, के बी आर तो बाहर निकल जाएगा ठीक है। अब ओ एच किसको लेगा, इसके हाइड्रोजन को या इसके हाइड्रोजन को, क्योंकि ये भी बीटा ये भी बीटा, क्योंकि आप सर आप तो पहले ही कह चुके हो कि बीटा हाइड्रोजन एलिमिनेट होगा, तो ये भी बीटा ये भी बीटा। अब क्या करें, अब दो प्रेफरेंसेस बनती हैं, या तो ये रिमूव होगा या ये रिमूव होगा। अगर ये रिमूव होगा, ये हाइड्रोजन रिमूव होगा, ये Br तोड़ जाएगा, ठीक है, जैसे वो गया तो डबल बॉन्ड यहां पे आ जाएगी। कैसे? C H three C H C H C H three, ठीक है। अगर यहां से ये वाला हाइड्रोजन रिमूव हुआ, यहां पे ये वाला C H three C H two C H C H two, ये वाला हाइड्रोजन, या ये वाला हाइड्रोजन रिमूव, ये वाला हाइड्रोजन रिमूव हुआ तो ये बना डबल बॉन्ड यहां पे आई। जब यहां से रिमूव हुआ तो डबल बॉन्ड यहां पे आई। ये हमारा जो कंपाउंड बनता है ये बनता है, इसको क्या बोला हमने, ब्यूट टू ईन। क्या बोला? ब्यूट टू ईन। इसको क्या बोला? ब्यूट वन ईन, ठीक है। ये 80% बनता है और ये 20%। ये प्रेफर किया, क्यों प्रेफर किया? क्या कोई रूल लगा? यस, यही चीज मेन थी जो मैंने बताना था आपको। यहां पे रूल लगा SAYTZEF RULE. कौन सा रूल लगा? SAYTZEFF rule. SAYTZEF rule क्या कहता है कि कार्बन में कार्बन जो डबल बॉन्ड है वहां पे आएगी जहां पे जो दो कार्बन लगे हैं ना, जो दो कार्बन लगे हैं वो दोनों ज्यादा अल्काइलेटेड बन जाए, मतलब उनके इर्द गिर्द ज्यादा से ज्यादा अल्काइल ग्रुप्स आ जाए। अब यहां पे देखो ये दो कार्बन प्रेफरेंस फिर कहां हुई, जहां पे कार्बन कार्बन जो डबल बॉन्ड है उसके मतलब साथ ज्यादा अल्काइल ग्रुप्स आ जाए। अब ये देखो ये कार्बन के साथ भी अल्काइल ग्रुप है, ये कार्बन के साथ भी अल्काइल ग्रुप्स है, ये दोनों कार्बन के साथ अल्काइल ग्रुप आ गया, ये भी आ गया, मैक्सिमम अल्काइलेटेड हो गया, तो ये प्रेफर होगा, यहां पे डबल बॉन्ड प्रेफर, प्रेफर की जाएगी SAYTZEF RULE के मुताबिक। और यहां पे देखो ये भी कार्बन है, यहां भी, यहां पे चलो हम कह सकते हैं कि अल्काइल ग्रुप आ जाएगा, पर यहां पे इधर अल्काइल ग्रुप नहीं है, तो ज्यादा अल्काइल ग्रुप किधर है? कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड के इर्द गिर्द ज्यादा कहां पे है? इधर, इधर भी अल्काइल ग्रुप लगा, इधर भी लगा, इधर सिर्फ एक ही लगा, इधर कोई भी नहीं लगा, इधर कोई भी अल्काइल ग्रुप नहीं, इधर एक ग्रुप लगा, ये वाला सी टू एच फाइव, इधर कोई, इस कार्बन पे कोई नहीं लगा। मैंने बात किसकी की SAYTZEF RULE ने, कि कार्बन और कार्बन में जो डबल बॉन्ड आ रही है, ये दो जो कार्बन है डबल बॉन्ड वाले दो कार्बन है, इन पे ज्यादा से ज्यादा अल्काइल ग्रुप्स आने चाहिए, मतलब मैक्सिमम अल्काइलेटेड होना चाहिए। तो कार्बन के इसमें तो ठीक है, एक एच आ गया और दूसरा क्या आ गया, इथाइल ग्रुप आ गया। इधर कार्बन में इधर भी एच आ गया, इधर भी एच आ गया, दो एच आ गए ना, तो ये अल्काइलेटेड, इधर तो मिथाइल ग्रुप आया ही नहीं, अल्काइल ग्रुप नहीं आया, तो ये प्रेफर नहीं होगा। यहां पे देखो इधर भी कार्बन, इधर भी कार्बन, ये डबल बॉन्ड आ गई, इस कार्बन पे भी मिथाइल है, इस कार्बन पे भी मिथाइल, ये ज्यादा अल्काइलेटेड हो गया। ये क्या बोलता है, SAYTZEFF RULE. तो BETA ELIMINATION कहां पे होगी, SAYTZEFF RULE के मुताबिक यहां पे होगी।
या ये वाला हाइड्रोजन रिमूव होगा। कौन सा रिमूव होगा? ये वाला। ये वाला कौन सा? ये भी बीटा, ये भी बीटा है। पर SAYTZEFF क्या कहता है कि यहाँ पे तो चलो ठीक है, पर जहां पे इस तरीके की सिचुएशन आ जाए कि अल्फा के इधर भी बीटा बन रहा है, इधर भी बीटा बन रहा है, तो हाइड्रोजन कौन सा रिमूव होगा? वो रिमूव होगा जहां पे जब डबल बॉन्ड बने तो वो डबल बॉन्ड कार्बन जो होंगे कार्बन, उनमें उन कार्बन पे ज्यादा अल्काइल ग्रुप्स आ जाए, इधर भी आ जाए, इधर भी अल्काइल ग्रुप्स आ जाए। और यहाँ पे जब डबल बॉन्ड यहाँ पे आई तो इधर अल्काइल ग्रुप बना, यहाँ पे अल्काइल ग्रुप नहीं बना, तो ये लेस अल्काइलेटेड और ये मैक्सिमम अल्काइलेटेड बन गया। तो प्रेफरेंस SAYTZEFF RULE के मुताबिक ये प्रेफर किया जाएगा। ठीक है, तो चलो मैं अब आपको SAYTZEFF RULE की डेफिनेशन लिखवा देता हूं। ठीक है, चलिए देखते हैं अभी। तो डेफिनेशन, डेफिनेशन ने क्या कहा SAYTZEFF RULE की? In case of haloalkanes elimination of hydrogen halides, hydrogen halides की एलिमिनेशन की अगर बात करें तो इन टू डिफरेंट वेज, दो डिफरेंट वेज में होती है। Then that alkene will be preferred in which carbon atoms joined by double bond, जो कार्बन एटम्स ज्वाइन हुए डबल बॉन्ड से आर मैक्सिमम अल्काइलेटेड, वो क्या हो? मैक्सिमम अल्काइलेटेड हो, मतलब उन कार्बन कार्बन पे ज्यादा अल्काइल ग्रुप्स आए। That is it contains large number of alkyl groups. जहां पे सिंपल था काम, जहां पे एक ही तरफ बीटा आ रहा था तब तो कोई मुश्किल नहीं थी, बीटा से हाइड्रोजन रिमूव किया, जैसे ही इधर भी आया इधर भी आया तो डबल बॉन्ड कहां पे आई? यहां पे आई, क्योंकि अगर यहां पे लगाएंगे तो यहां पे भी अल्काइल ग्रुप आया, यहां पे भी अल्काइल ग्रुप आया। कहां पे? कार्बन, जो कार्बन डबल बॉन्ड वाले दो कार्बन है उनके साथ ज्यादा अल्काइल ग्रुप आए, max large number of alkyl groups आ गए। ये किसने कहा? SAYTZEFF RULE ने। पर यहां पे ये चीज नहीं हो रही। होप आपको SAYTZEFF RULE अच्छे से क्लियर हो गया होगा। ठीक है, इसके रिलेटेड मैंने इससे रिलेटेड मार्कोनिकोव रूल भी बताया था आपको, एंटी मार्कोनिकोव रूल जो होता था, खराश इफेक्ट था, उसकी लेक्चर्स भी आपको मैंने बनाए हुए हैं। आप प्लेलिस्ट में जाके वहां पे Markovnikov rule, anti Markovnikov rule, organic chemistry के हमारे जीओसी है, मतलब जो भी है उसमें मैंने अलग अलग कॉन्सेप्ट्स बताए, कार्बोकैटायन क्या है, कार्बोनाइन क्या है, ये सारी चीजें मैंने डिटेल में बताई हुई हैं, उनको आप देखिए, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। ऑर्गेनिक के बारे में, ORGANIC CHEMISTRY के बारे में आपकी जानकारी और ज्यादा बढ़ेगी, मतलब आपको ORGANIC CHEMISTRY आसान लगेगी, क्योंकि सबसे ज्यादा मुश्किल लोगों को, स्टूडेंट्स को मुश्किल नहीं है, लगती है। क्यों लगती है? कारण यही है कि उन, उनके जो बेस हैं, है ना, ये इस चीजें, छोटी छोटी चीजें, ये क्लियर ही नहीं है। ठीक है, ऊपर ऊपर से पढ़ी हुई है केमिस्ट्री, ORGANIC CHEMISTRY ऊपर से पढ़ी है, क्योंकि ये चीजें जब तक नहीं पढ़ोगे, इलेवेंथ में आप चीज इतने ध्यान से कई स्टूडेंट्स नहीं पढ़ते, ऊपर ऊपर से पढ़ते, ट्वेल्थ में पढ़ते हैं क्योंकि बोर्ड एग्जाम्स होते हैं, वहां पे पढ़ना शुरू करते हैं कि हाँ अब पढ़ते हैं, तब तक टाइम निकल चुका होता है। तो ये इलेवेंथ का टॉपिक मानो, चाहे ट्वेल्थ का मानो, चाहे बीएससी का, कहीं पे भी केमिस्ट्री पढ़ोगे, ये टॉपिक्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये बेस है ORGANIC CHEMISTRY का, इसको आप समझो। मैंने क्या कहा, प्लेलिस्ट देखो जाके वहां पे ऑर्गेनिक की, ORGANIC CHEMISTRY की मैंने प्लेलिस्ट दी हुई है वहां पे, ठीक है, वहां पे आपको ये ऐसे टॉपिक्स मिलेंगे, इनको समझोगे, मतलब अपने अंदर समा जाओ, ये समाने चाहिए सारे आपके अंदर चीजें, रट्टा नहीं मारना।
ये चीज़ें पता होंगी तो organic chemistry बहुत ही आसान होगी। ऊपर ऊपर से नहीं पढ़नी, डीपली इस तरीके से पढ़ो, ठीक है। होप कि आपको SAYTZEFF RULE भी अच्छे से क्लियर हो गया होगा। इससे पहले S N one, S N two reactions पढ़ी थी, मार्कोनिकोव रूल पढ़ा था, एंटी मार्कोनिकोव रूल पढ़े थे, ठीक है। होप आपको ये लेक्चर अच्छे से क्लियर हो चुका है। हम अगले लेक्चर में दोबारा हाजिर होंगे, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। पर aapka gurukul चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए, ठीक है। Thank you, good bye, take care.